मैंने देखा है मेरे भाई बेव जबान निकलोता बेटा मर जाए तो कई कठोर बाप ऐसे होते हैं कि रोते नहीं सारे आंसू पी जाते हैं लेकिन मैंने इतना कठोर बाप नहीं देखा कि बेटी के विदा हो और वो रोन न सके तूट जाता है वो अंदर से कहीं का नहीं रहता कव जिस दिन वो अपनी बेटी को विदा करता है आजनक जैसे ज्ञानी, वेरागी, विद्वान, ब्रह्म सुक को जानने वाले बेटा जब सीता विदा हो रही है तो धीरता भागी सारी उनकी जो ज्ञान की सीडियां थी सब चकना चूर हो गई बेटी के प्रेम के आगे, बेटी के भीयो के आगे और कहने लगे विदाता, तुने बेटी को संसार में जन में ही क्यों दिया अपने घर में कोई नहीं रख सकता, चाहे वो राजा हो, चाहे वो भिकारी हो आखिर बेटी तो विदा करनी ही पड़ती है वो बाबुल मेरे तेरी बेटी चली ससुरा वो बाबुल मेरे तेरी बेटी चली ससुरा रखियो अपनो ध्यान रे बाबुल रखियो अपनो वो बाबुल मेरे तेरी बेटी चली ससुरा उंगली पकड के चलना सिखाया उंगली पकड के चलना सिखाया गिरने लगी तो बाबुल दोड के आया तूने सिखा दी मुझे चाल तूने सिखा दी मुझे चाल बाबुल तेरी बेटी चली ससुरा बाबुल मेरे पेटी चली ससुरा भूल सकल तो शमा कर दी चाल बूल सकल तो शमा कर दी चाल मेरे सोधे तो जल्दी दी जो मेरे सोधे तो जल्दी दी चाल तेरे विन हाल बेहाल तेरे विन हाल बेहाल बाबुल तेरी बेटी चली ससुरा मेरे पेटी चली ससुरा मैं तो तुम्री गाई हूँ बाबुल में तो तुम्री गाई हूँ जा भेजो वहां जाओ निस दिन दिन ही रात में तेरे गीत मुख माचान की कहती हैं मैं तो आपकी गाई हूँ बाबा पिता जी आप जहां मुझे बेज देंगे मैं तो वहीं चली जाओंगी पर बेटी को विदा करके भूल मत जाना अपनी बेटी की सुद जल्दी जल्दी लेते रहना जनग जी रोह पड़े जनग जी व्यापल हो गए कभी सोचा नहीं था कि ये पल भी आएगा अपने हिरदे के टुकड़े को अपने आप से दूर करना पड़े लेकिन करना तो पड़ता है यही सृष्टी का नियम है विधाता का विधान है जनग जी के इस दुख में और की तो बात क्या करें साब पसु पक्षी भी रोने लगे सुकु सारे का जोथी वो सब रोने लगे जो भी देख रहे पूरी मिथला में अहां कार मच गया सीराम जाना चाहते है जानकी जी जा रही है सब लोग दुखी हो गए पर यह निश्यत है के जाना तो हाई है